हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास है, प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इसलिए मैंने ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बनाऊंगी, बस छोटी ही बनाऊंगी ताकि आप लोग, क्योंकि सलवार की कटिंग तो देखिए आप लोगों को आ ही चुकी है, आप मेरा चैनल देखते हो तो आपको हंड्रेड परसेंट आती होगी सलवार की कटिंग। तो आज सलवार की कटिंग ना बताते हुए आज हम आपको सलवार में डिजाइन कैसे लगाते हैं हम वो बताएंगे, क्योंकि सबसे मेन होता है डिज़ाइन। तो जिसके लिए देखिए हम आपको एक पार्ट पे बताएंगे, दूसरे पार्ट को हमने तैयार कर लिया है। तो देखिए सबसे पहले हमने ये पार्ट के लिए कपड़ा लिया है। तो चौड़ाई बता देते हैं आपको हम। देखिए चौड़ाई हमने इसके लिए है पंद्रह इंच, ठीक है। मोहरे के हिसाब से आपको चौड़ाई लेनी है। और लेंथ मैंने इसकी, जैसे मेरी एक, जैसे हम नॉर्मली लेते हैं पैंतीस इंच, ठीक है, हम जब हम चालीस इंच की सलवार बनाते हैं तो इसमें मैंने डबल ली है, यानी कि मैंने अस्सी इंच ली है इसकी लेंथ। अब ये भी बताती हूँ मैंने कैसे ली है। तो देखिए जैसे यहाँ से लेके यहाँ तक मेरा चालीस है, तो चालीस चालीस को मैंने डबल करके, और देखिए आप लोगों को दिख रहा होगा मैंने यहाँ से सिलाई कर ली है। अब ये मेरा ज्वाइंट होके चालीस अस्सी इंच बन गया है, चालीस का डबल करके, ठीक है। अब हमको क्या करना होगा, अब हमको इसमें मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगी। कलियां आपको लोगों को काटनी आती है, आप इस तरीके से टोटल आप तीन मीटर कपड़ा ले लीजिए, ठीक है। तीन मीटर कपड़े में से आप पहले पार्ट निकाल लीजिए और इसमें जितनी भी कम प्लेटें आएंगी उतना ही अच्छा होगा, क्योंकि जो हमारा ये डिजाइन है ये चौड़ाई में ज़्यादा आता है तो हमारी प्लेटों के लिए फिर जगह नहीं बचती, तो इसलिए आप तीन मीटर कपड़ा ही लें। तो अब हम देखिए इसमें हम इस तरीके से बॉक्स प्लेट डालेंगे ऐसे, और वो हम आपको मशीन पे बताएंगे कि वो हम किस तरीके से डालेंगे। तो चलिए हम इसकी सिलाई कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स इसकी सिलाई कर लेते हैं। और देखिए मैं आपको इसमें एक चीज़ और समझा दूँ जो सबसे मेन है कि जैसे हम इस सलवार को चालीस की बना के तैयार करेंगे तो ठीक है, तो हमें जो इसके पार्ट हैं वो वो पैंतीस इंच के तैयार कर लेने हैं मार्जिन समेत, क्योंकि हमारा एक इंच मोहरी में जाएगा, एक इंच हमारा ऊपर जाएगा और हमारी ये सात इंच की बेल्ट होगी। और इस तरीके से हमें टोटल चालीस इंच कपड़ा की सलवार तैयार करनी है। तो इसे हमें पैंतीस इंच का हम बीच बीच में चेक करते जाएंगे, हम डायरेक्ट प्लेट डाल रहे हैं। तो देखिए प्लेटों की शुरुआत करते हैं। पहले हम ऊपर से एक इंच कपड़ा छोड़ देंगे। तो आप देख सकती हैं मैंने इसको करीबन डेढ़ इंच के बराबर कपड़े को ऐसे इस तरीके से फोल्ड कर दिया है, ठीक है। अब मैंने इसको इस तरीके से फोल्ड कर दिया है। तो अब हम क्या करेंगे कि यहाँ से सिलाई लगाएंगे।
अब हम दूसरी साइड भी ऐसे ही अपनी तरफ को कपड़ा फोल्ड करेंगे तो ये हमारी बॉक्स प्लेट हो जाएगी। आप देख सकते हैं कितना इजी है इसे बनाना। अब जो लास्ट टाइम होगा उसमें भी हम सेम करेंगे, एक बार ऐसे और फिर एक बार ऐसे। तो देखिए पहले इधर थोड़ा सा कपड़ा हम इधर फोल्ड कर देंगे और डिस्टेंस एक से आधा इंच तक का आपको रखना है। फिर हम सेकंड टाइम अपनी साइड करेंगे। फर्स्ट टाइम इस साइड, सेकंड टाइम अपनी साइड। तो देखिए हमारी प्लेट पीछे से डलती हुई आ रही है। और देखिए हम बीच बीच में चेक भी करते रहेंगे कि जो हमारा ये कपड़ा है वो पैंतीस इंच होना चाहिए। और अगर आप इस सलवार को ख़रीदना चाहते हो बनने के बाद में जब जैसे दिखेगी, तो आप हमें, हमने हमारी वेबसाइट है जिसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे के रखा है, वहाँ जाकर आप इस सलवार को ख़रीद भी सकती हो। तो देखिए हम ऐसे ही अपनी पूरी प्लेट को तैयार कर लेंगे और बीच में चेक कर लेंगे कि हमारा पैंतीस इंच कहाँ आ रहा है। देखिए पूरी प्लेट डाल दी है। अब यहाँ से हम करीबन दो ढाई इंच कपड़ा छोड़ देंगे क्योंकि यहाँ से हमारी मोहरी बनेगी। अब हम आपको एक बार नाप के दिखाई देते हैं इसको। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मेरी बिल्कुल पैंतीस इंच आ रही है। ये देखिए बिल्कुल भी कहीं से कम या ज़्यादा नहीं हुआ है, बिल्कुल हमारी पैंतीस इंच आई है। अब हम दूसरी साइड भी ऐसे ही प्लेट डालेंगे, ऐसे सीधा कर लेंगे इसको। और सीधा करने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ से जितना कपड़ा छूट रहा है वहाँ से छोड़ते जाइए, इस तरीके से रखिए इसको। पहले यहाँ से सिलाई लगा के चलिए आगे की साइड को, और फिर देखिए इसी प्लेट को पकड़ के आपको ऐसे फिक्स कर देना है इसी के पास, ऐसे। फिर से देखिए जो ये वाली प्लेट होगी इसको पहले इस तरीके से फिक्स कीजिए आप। अगर आपसे ऐसे ना हो तो आप इसमें पिन लगा के भी कर सकती हैं। फिर से ऐसे सिलाई लगा दीजिए।
अब देखिए फिर से ऐसे ही कीजिए। अब देख सकते हैं कि कितने अच्छे से हमारी प्लेट आ रही हैं। फिर से इसको ऐसे पकड़िए, ऐसे थोड़ा सा खींच के लेना है आपको, ताकि कपड़ा हमें ये पता रहे कि हमने कितना फोल्ड कर लिया है। तो देखिए ऐसे ही हम पूरे में डाल लेंगे जैसे हम डालते हुए आ रहे हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने पूरे पार्ट को नीचे तक तैयार कर लिया है। ये देखिए जितनी भी 35 तक लंबाई थी उस तरीके से हमने इसको पूरा तैयार कर दिया है। अब जो हमारी ये प्लेटें हैं इनको हम किस तरीके से इसमें बटन का यूज़ करने वाले हैं, तो देखिए जिसके लिए हमने ये वाइट कलर के बटन लिए हैं, आप किसी मोती वगैरह का भी इसमें यूज़ कर सकते हो। तो देखिए हम किस तरीके से करेंगे वो हम आपको एक बार बताए देते हैं कि पहले हम सुई में धागा डाल लेंगे। तो देखिए हमने सुई में धागा डाल दिया है। अब हम देखिए इसकी ये वाली प्लेट उठाएंगे और ये वाली प्लेट हमें किस तरीके से उठानी है, सेंटर में से इस तरीके से हमें ऐसे टाँके लगा देने हैं बहुत सारे ऐसे, और इस प्लेट को हमें ऐसे अच्छे से बीच में से ऐसे बो जैसे बना देना है इस तरीके से। ठीक है, अब ये बन गई हमारी। अब इसके ऊपर हम ये बटन लगा देंगे। बटन को किस तरीके से लगाना है, ऐसे लगाना है और फिर नीचे से इसको ऐसे फिक्स करके दो चार बार टाँका निकाल के और ऐसे ही हमें फिर दूसरे साइड भी लगाना है। एक बार और निकालेंगे ताकि ये मजबूत हो जाए और नीचे से निकाल के इसे हम पक्का कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने एक साइड लगा लिया है। अब दूसरी साइड भी हम ऐसे ही पकड़ के और देखिए जितने भी हमारी प्लेटें हैं उनमें हमें ऐसे ही बटन लगा के और पूरे पार्ट को तैयार करके फिर दिखाते हैं आपको। तो देखिए हमने अपने पूरे इस डिज़ाइन को बना के कंप्लीट कर दिया है। हम आपको पूरे पार्ट तक दिखाते हैं एक बार इसको। ये देखिए हमने इसमें पूरे में ये बटन और एक बार नीचे रख के भी दिखाते हैं। हमने इसमें कलियां जोड़ के साइड में प्लेटें भी डाल ली, एक बार दिखाई देते हैं पूरा ही आपको।
ये देखिए बनने के बाद में लुक इस तरीके से आ रहा है और साइड में हमने प्लेटें डाल दी हैं और इसका एक पैर यानी कि तैयार हमने कर लिया है। ये देखिए आपको पहले कलियां ज्वाइंट करनी है और फिर उसके बाद में इसमें प्लेटें डाल देनी है, इस साइड भी और उस साइड भी। तो हमने ऐसी बहुत सारी वीडियो डाली हुई है जिसमें हमने प्लेट डालना बताया, नीचे मोहरी लगा लेंगे। तो हमने आपको सिर्फ आइडिया दिया है कि आप अपने पार्ट में कैसे डिजाइन बना सकते हो। तो हमें उम्मीद है कि आपको हमारा ये प्यारा सा डिज़ाइन पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।